व्हाट्सएप मैं पहले आप सेक्शन 28 Equalisation Levy और एक जो सेक्शन है 198 बोल देता हूँ, then you go for capital gains, और फिर उसके बाद आप कैपिटल गेन्स बोलेंगे, मैं फिर 115 क्यूए बोल लूँगा, ठीक है जी। फिर उसके बाद हम एक एक करके करते हैं, पाँच पाँच मिनट में खत्म करते हैं, जल्दी खत्म करते हैं, राइट सर। तीन छोटे छोटे पॉइंट और बहुत इंपॉर्टेंट है, और मेरा पर्सनल मानना है जितने भी लोग इंटरप्रेट कर रहे हैं गलत तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं, जितने भी जो मैंने अभी तक सुना है सर। There was section 28 में इन्होंने एक एक्सप्रेशन डाल दी है जहाँ पे उन्होंने बोला कि अगर आप if you are owner of some residential property, आप ओनर है रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के, तो ऐसे केस के अंदर सर, अ, अब वो taxable income from house property में, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में होगी। तो काइंडली, काइंडली, काइंडली अंडरस्टैंड, पहले ब्रेकअप करें एक्सप्रेशन को, ब्रेकअप कैसे है, ब्रेकअप क्या लिखा हुआ है सर, वो क्या बोलता है भैया, letting out of residential house और पार्ट there of. तो पहली बात रेजिडेंशियल हाउस की बात कर रहा है और पार्ट there of की बात करता है। दूसरी बात बाय द ओनर। तो काइंडली अप्रिशिएट, जब मैं बाय द ओनर की बात कर रहा हूं उसमें दो चीजें इंपॉर्टेंट है। पहला सर, let us से मैं और गौड़ साहब ज्वाइंट ओनर हैं, तो क्वेश्चन उठता है क्या ज्वाइंट ओनरशिप आएगी? To me answer is no. मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं, if you read section 32 में there is judgment of Supreme Court Seth Banarsi Das, जहां आपको, आपको याद होगा सर, पहले सेक्शन 32 में वर्ड ओनर लिखा हुआ था और सुप्रीम कोर्ट ने बोला था भैया डेप्रिसिएशन तभी मिलेगा जब आप होली ओन्ड ओनर होगे, और क्योंकि आप पार्ट ओनर हो इसलिए डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। और that was, that was never been the intent of the legislature. तो उन्होंने सर आफ्टर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद इन्होंने अमेंडमेंट करी थी सर, अ, सेक्शन 32 में, जहां पे होली और पार्ट ओनर भी डाला था। अब अगर उस एनालॉजी को लूँ तो मेरा पर्सनल मानना है अगर मैं पार्ट ओनर हूँ तो ऐसे केस के अंदर सर मुझ पे ये क्लॉज नहीं लग पाएगा, पहली बात। दूसरी बात sir, sir it is only applicable to the owner of the property, owner of the property. Let us say मैंने, अ, अनिल माटा साहब से एक प्रॉपर्टी रेंट पे ली, उसे सबलेट कर रहा हूँ मैं, और वो रेजिडेंशियल हाउस है, तो सबलेटिंग में केस के अंदर वो इस पे कवर नहीं होगा। नाउ अब काइंडली अप्रिशिएट, वो लेटिंग आउट ऑफ बोल रहा है, जब लेटिंग आउट ऑफ बोल रहा है तो लेटिंग का मतलब सर एक्चुअल लेटिंग है, मैं फिर से बोल रहा हूँ एक्चुअल लेटिंग है। ये जो deem to be let out है ये कवर नहीं होगा। बहुत सारी जगह पे लोग ये इंटरप्रेट कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि भैया अब deem to be let out, builder क्या कर रहे थे, deem to be let out को, अ, अपनी बिजनेस इनकम में लेके जा रहे थे, अब ये यहाँ पे टैक्सेबल हो जाएगा। Sorry sir, deem to be let out sir पहली बात तो कभी भी वहाँ पे लेके जा नहीं सकता था वो। और ये जो बात कर रहा है स्पेशल सर लेटिंग आउट की बात कर रहा है, तो एक्चुअल लेटिंग की बात कर रहा है, ये बात क्लियर है। दूसरी बात, deem to be let out में बहुत क्लैरिटी से समझा दूँ मैं आपको सर, सेक्शन 245, चलिए इसको मैं deem to be let out को जब 198 समझाऊँगा तो उस पर उसके समझ लेंगे, तो मैं आपको इस पॉइंट को भी समझाऊँगा deem to be let out को। तो ये क्लियर हो गया कि सर अगर आप रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी को अगर ओनर जो एब्सोल्यूट ओनर है अगर वो रेंट आउट कर रहा है तो इनकम हाउस प्रॉपर्टी बनेगा सर, वो आपका बिजनेस इनकम नहीं बन सकता। अब एक इसमें एनालॉगी और मेरा क्वेश्चन ये है, आपने इसे बोल दिया कि भैया प्रिज्यूम कर लिया इनकम हाउस प्रॉपर्टी है, तो एक क्वेश्चन ही उठता है, let us से मेरा बिजनेस ही, रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी बना के ओन, ओन करके और रेंट देने का है, और आप बोल रहे हो भाई साहब ये तो मेरी बिजनेस इनकम नहीं है, ये तो इनकम हाउस प्रॉपर्टी है। तो काइंडली अप्रिशिएट सर, यहाँ पे सर, सर क्लासिफिकेशन सिर्फ इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में हुआ है। मैं फिर से बोल देता हूँ, क्लासिफिकेशन सिर्फ इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में हुआ है, पर सर एक्चुअली में वो बिजनेस इनकम ही रहेगी। तो ऐसे केस के अंदर जब सेवन, सेक्शन 72 की बात आएगी, carry forward of business loss, carry forward of business loss, तो वहाँ पे आप सर अगर कोई आपका कैरी फॉरवर्ड बिजनेस लॉस चल रहा है और ऐसे केस में ये हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, क्लासिफाइड हो रही है हाउस प्रॉपर्टी की इनकम पर है बिजनेस इनकम, तो ऐसे केस के अंदर 72(1)(1) के हिसाब से सर मेरा पर्सनल मानना है सर आप sir brought forward business loss को सेट ऑफ कर पाएँगे। आप मुझे बोलोगे नितिन इसके लिए जजमेंट बता, तो जजमेंट नोट करें सर, नंदी सील्स जो 2024 में सुप्रीम कोर्ट ने कंफर्म कर दी है, तो नंदी सील्स की कर्नाटक हाईकोर्ट की जजमेंट पढ़े जिसमें स्पेशल बेंच ऑफ आईटीएटी को ओवररूल किया था। इस जजमेंट को पढ़ते हुए मेरा पर्सनल मानना है सर क्लासिफिकेशन सिर्फ हो रहा है हाउस प्रॉपर्टी के अंदर, पर ऐसे में अगर ये बिजनेस इनकम है तो बिजनेस इनकम की वजह से sir business loss carry forward जो होगा वो भी सेट ऑफ हो पाएगा। Now second, Equalisation Levy. Sir बहुत लोगों का मानना यह है कि Equalisation Levy खत्म हो गया, ये तो अच्छा हो गया। सर बहुत बड़ी गेम है, आप समझिए सर। Equalisation Levy तब लग रहा था, Equalisation के दो लेवी के दो हिस्से हैं सर, एक 6% जो हम एडवर्टाइजमेंट देते हैं फेसबुक वगैरह पे, और एक 2% है जहाँ पे non resident, uh, e commerce operator को देते हैं जो पे, जो पेमेंट करता है। सर जो इन्होंने कम जो हटाया है वो सिर्फ इन्होंने सर वो 2% वाला हटाया है, ई कॉमर्स ऑपरेटर वाला, 6% वाला आज भी है। अब क्वेश्चन उठता है वो नॉन रेजिडेंट को जब ई कॉमर्स ऑपरेटर को अगर वो 2% नहीं जमा कराना तो हमें फायदा है नुकसान है? Sir take my words sir, जब वो 2% जमा कराता था वो तो जो इनकम थी ना उसकी नॉन रेजिडेंट की, वो सेक्शन 10 सब क्लॉज 50 में एग्जम्प्ट हो जाती थी, और जैसे सेक्शन 10 सब क्लॉज 50 में एग्जम्प्ट हो जाती थी तो ऐसे केस में सर 195 की या फिर कोई भी सर एट्रीब्यूशन की कोई लेना देना होता ही नहीं था सर। अब अब इन्होंने ये 2% हटा दिया। और आपको याद है सर मैंने एक सेमिनार किया था टीडीएस ऑन इंपोर्ट्स, जहाँ पे गौड़ साहब ने स्पेसिफिक बताया था कि नितिन कैसे कैसे करना है। गौड़ साहब और मैंने किया था, गौड़ साहब was the chairman of the meeting, और हमने टीडीएस इंपोर्ट से बहुत डिस्कस किया था, जहाँ पे हमने सेक्शन 2A की बात की थी, सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस, और वहाँ पे मैंने एक सॉल्यूशन बताया था कि अगर आपकी इनकम ई कॉमर्स ऑपरेटर की तरह 2% जमा करा रहे हो तो आपको इसका इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब इससे क्या होगा sir, what is going to happen now, अब सर वो जो सॉल्यूशन मैंने दिया था वो सॉल्यूशन खत्म हो गया। अब ऐसे केस के अंदर सर 195 में टीडीएस की लायबिलिटी भी आएगी इन केस ऑफ इंपोर्ट्स, और 40 एआईए का डिसअलाउंस, 40 एआईए का डिसअलाउंस भी होगा। तो प्लीज नोट कीजिएगा सर, ये अपने आप में बहुत बड़ा पेंडोरा बॉक्स है। हमें लग रहा है कुछ नहीं हुआ, पर सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस अब दोबारा इन्होंने और ज्यादा जगह दिया। Now let us come to section 198, फिर मैं डीम टू let out भी समझाऊँगा।
गौर साहब आपको ध्यान होगा सर 198 पे जब चार साल पहले हमने, जब हम एक सीरीज चला रहे थे Knowledge Tree की, तो one of my seminar was income which can't be tax at all, right? तो income which can't be tax at all, उस पर करीबन हमने चालीस, पैंतीस, चालीस इनकम दी थी, जो मैंने बोला था कि सर कहीं ना कहीं सर बेसिक टेस्ट फेल हो रहे हैं, बेसिक टेस्ट फेल हो रहे हैं, जिस वजह से इनकम टैक्सेशन नहीं हो रही। अब समझिए सर वो क्या है। सर इनकम टैक्स में टैक्सेशन इनकम का नहीं होता है सर, टैक्सेशन होता है टोटल इनकम का। और टोटल इनकम कहां डिफाइंड है? सेक्शन 2 सब क्लॉज 45। और इस बात को समझने के लिए काइंडली अप्रिशिएट करें, सेक्शन 4 को ध्यान से पढ़े, जो चार्जिंग सेक्शन है। सेक्शन 4 क्या बोलता है? वो जो टोटल इनकम है ना मेरी, उस पर फाइनेंस एक्ट की रेट लगेंगे। अब सेक्शन 2 सब क्लॉज 45 क्या बोलता है? Total income means total amount of income referred in section 5 computed in the manner laid down in this act. मतलब सेक्शन 245 के तीन कारण है। पहला, it has to be income first, section 2 sub clause 24, वो इनकम कौन सी सेक्शन 5 में रेफर्ड है, उसके बाद कंप्यूटेशन प्रोविजन। मतलब ये तीनों टेस्ट पास हो गए तब जाके आपकी टोटल इनकम बनेगी। अब क्वेश्चन उठता है जब हम बात करते हैं सर सेक्शन 5 की बात करते हैं, सेक्शन 5 के चार हिस्से हैं। पहला सर एक्रू राइज और डीम टू एक्रू राइज, फिर दूसरा है रिसीव्ड और डीम टू रिसीव्ड। तो सर आपको ध्यान होगा सर पहले 1922 के अंदर पहले टीडीएस के प्रोविजन नहीं थे सर, ये टीडीएस के प्रोविजन पहले 1961 में आए। अब गवर्नमेंट को ये फील हुआ जब बिफोर 1961 जब रेट बना रहे थे, let us से मैं गौड़ साहब को 2 लाख रुपए की पेमेंट कर रहा हूं, इनकी इन्होंने कोई कंसल्टेंसी दी है, मुझे 2 लाख की पेमेंट करनी है, तो मुझे 20,000 पे 10% टीडीएस काटना है, मान लीजिए 10% रेट है। तो ऐसे केस के अंदर सर गवर्नमेंट को ये फील हुआ कि पॉसिबिलिटी है गौड़ साहब ये आर्ग्यू करेंगे कि भाई साहब मेरे को तो एक्रू हो रहा है सिर्फ 1,80,000 रुपए हुए हैं, 2 लाख नहीं हुए, because accrue हो रहा है इसको 26 आईटीआर 27 एटी ससून में सुप्रीम कोर्ट ने क्या समझाया था, not only you have earn, other person should have a liability to pay it also. ना केवल मैंने पैसे कमाए हो, किसी की लायबिलिटी भी होनी चाहिए। मैं कोई और गौर साहब बोलेंगे यार ये 20,000 रुपए तो मुझे आपने दिए ही नहीं है, मैंने पैसे कमाए जरूर है पर लायबिलिटी तो आप किसी और को पे कर रहे हो, मुझे कहां, मुझे कहां पेमेंट कर रहे हो, मैं क्लियर हूं आपको सर। तो उस बात को देखते हुए इन्होंने क्या किया सर, जहां पे लिखा हुआ है income deemed to be received, तो सेक्शन 5 में चौथा हिस्सा बताया, तो उसमें दो सेक्शन लिखे, एक सेक्शन 7 जहां पे डिविडेंड की बात करी इन्होंने, और दूसरा सर 198 में सर जो टीडीएस कटता है आपका। पर प्रॉब्लम कहां पे थी, सेक्शन 198 में इन्होंने लिखा था वो टीडीएस जो कहां पे कटा है सर, जो चैप्टर 17 के हिसाब से कटा है। अब क्वेश्चन उठता था कि sir what about my foreign tax credit, let us say Gaur साहब ने कोई ऑस्ट्रेलिया में एक सर्विस दी, तो ऑफिस बात है ऑस्ट्रेलिया वाले आपका टीडीएस काटेंगे, गौर साहब काटेंगे, इन्होंने 1 लाख डॉलर की सर्विस दी, let us से 10% टैक्स है, 10% के हिसाब से 10,000 डॉलर काट लिए। तो गौर साहब will argue कि भाई मेरे को जो पेमेंट कितने की मिलेगी, 90,000 डॉलर, एक्रू राइज कितना हो रहा है 90,000 डॉलर। अब वो 10,000 डॉलर तो काइंडली अप्रिशिएट ना तो एक्रू राइज हो रहा है क्योंकि वो तो जमा करा रहा है सर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट के पास, इनको तो दे नहीं रहा, और ना ना सेक्शन 198 में लिखा हुआ है जो फॉरेन टैक्स रेट कटा है आउटसाइड इंडिया वो भी डीम टू बी रिसीव्ड है। तो ऐसे केस में गौड़ साहब क्या करते थे सर, ऑफर करते थे नब्बे हजार डॉलर। अब आप बोलते थे यार दस हजार डॉलर का क्रेडिट का क्या होगा? सर क्रेडिट लेना आपको सेक्शन 90 और 91 के हिसाब से होता था, तो क्रेडिट लेना अलग सेक्शन था सर, इनकम क्लेम करना अलग चीज है। तो वो क्रेडिट लेते दस हजार का, पर साथ के साथ इनकम ऑफर करते थे सर नब्बे हजार। सर अब इस एनोमली को इन्होंने ठीक कर दिया। अब इन्होंने क्या लिख दिया 198 के अंदर, ना केवल जो चैप्टर 17 में टीडीएस कटा है, साथ के साथ अगर फॉरेन टैक्स रेट भी होगा जिसका आप क्रेडिट ले रहे हैं, काइंडली अप्रिशिएट, जिसका क्रेडिट ले रहे हैं उसको भी इन्होंने आपकी इनकम बना दिया। प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, इन्होंने वही पार्ट लिया है जिसका आप क्रेडिट ले रहे हैं। लेट अस से जिसका आप क्रेडिट ले रहे हैं वो आज भी इनकम नहीं है, जिसका क्रेडिट आप नहीं ले रहे वो आज भी आपकी इनकम नहीं है। मैं क्लियर हूं आपको सर? राइट नाउ जो मेजर इंपॉर्टेंट है deem to be let out, यही से कंसर्न करके समझाता हूं फिर आपको, फिर मैं गौर साहब को दे दूंगा। सर जो deem to be let out है, लोगों का मानना है कि डीमिंग सेक्शन से सर इनकम टैक्सेबल हो सकती है। जैसे मैं रियल एस्टेट की बात करता हूं, या फिर आप, अ, जहां पे आप मान, मान लीजिए आपके पास दो से ज्यादा घर है, तो डीमिंग फिक्शन में एनुअल वैल्यू ऑफ रेंट की बात करता है, क्या वो टैक्सेबिलिटी होगी? तो मी आंसर इज नो। ऐसा क्यों? बिकॉज सर वो इनकम का तो टेस्ट पास कर रहा है, पर सेक्शन 5 का टेस्ट पास नहीं कर रहा। क्यों? इनकम क्या बोल रहा है? एक्रू राइज। क्या इनकम ये एक्रू राइज हो रही है? आंसर इज नो। सर किसी की लाइबिलिटी नहीं है। क्या इनकम रिसीव हो रही है? आंसर इज नो। तो ना इनकम एक्रू राइज हो रही है ना रिसीव हो रही है। तो मेरा पर्सनल मानना है deem to be let out जो इनकम है हाउस प्रॉपर्टी में जो लिखी हुई है वो कभी आपके हाथ में टैक्सेबल नहीं हो पाएगी, because it is not passing the test of section 2 sub clause 45।